हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आप सब कैसे हो? I hope आप सब ठीक होंगे। देखिए, आज हम यूज़ करेंगे ये ब्लाउज का कपड़ा, ब्रोकेट का है। अगर आपके पास नहीं है तो आप बाज़ार में जाएंगे तो वहाँ पे मिल जाएगा। और ये सेवनटीन बाय एट इंचज़ का है। और नीचे मैंने फोम नहीं डाला है, नॉन वन ले लिया है। नॉन वन नहीं है तो आप यहाँ पे शॉपिंग bag यूज़ कर लीजिए। अब देखिए, दोनों साइड में आपको फाइव इंचज़ पे मार्क कर लीजिए, लाइन कर लीजिए। सॉरी, सिक्स इंचज़ पे हमें मार्क करना है। ऐसे दोनों साइड से आपको सीधी लाइन कर लेनी है सिक्स इंचज़ पे। और अगर आपको ये मार्कर पेन लेनी है तो आप अमेज़ोन से परचेस कर सकते हैं। और ये बॉर्डर मैंने ले लिया है, जिसका लंबाई है ट्वेंटी इंचज़ और चौड़ाई है इसका फोर पॉइंट फाइव इंचज़। अब हम जिप लेंगे, तो यहाँ पे हमें जिप अटैच करनी है। ये 4.5 इंचेस है तो हमने ये कपड़ा 4 इंचेस लिया है। जो सेंटर में जगह है उसी का नाप लेके हमें लेना होता है। जिप अटैच करने के बाद प्रेस्टीज कीजिए और यहाँ पे हम जिप के अंदर runner डाल देंगे। दोनों साइड से हमने runner डाला है। और देखिए, ये सेंटर में जो हमने मार्क किया है वो 4.5 इंचेस था, तो जो बॉर्डर हमने लिया वो 4 इंचेस का है। और इसे आपको ऐसे stitch करना है, फिर यहाँ से लेके यहाँ तक आपको stitch कर लेना है, दूसरी साइड जो मार्क किया है वहाँ तक। ठीक है, अब हमने ये पूरे राउंड में stitch कर लिया। अब आपको यहाँ पे इसे फोल्ड करते हुए stitch करना है। अब ये ऊपर का पार्ट है जिसे हमें यहाँ से लेके यहाँ तक stitch कर लेना है। तो इसमें क्या होता है, आपको बहुत ही इजीली आपका ये बॉक्स रेडी हो जाएगा। और इसमें हमें कवर सिलाई करनी है क्योंकि इसमें रेसे ना निकले, तो इसमें हमारी मेहनत कम लगती है। अलग से हम पाइपिंग लगाते हैं तो थोड़ी सी मेहनत बढ़ जाती है। और इसमें आप इस तरीके से प्रेस stitch करोगे तो ये अच्छे से कवर सिलाई हो जाएगी, अंदर बिल्कुल रेसे नहीं निकलेंगे। देखिए, ऊपर भी हमने ऐसे ही प्रेस stitch कर लिया है। तो इस तरीके से आप छोटे मोटे बॉक्सेस बनाओगे तो आपका हाथ बैठ जाएगा, फिर आप बहुत कुछ बना सकते हो। तो ये 8.5 इंचेस के ये पार्ट्स लिए हैं जिसे मैंने 8 इंचेस की जिप के साथ जोड़ा, फिर कर ली प्रेस stitch. और यहाँ पे दूसरा पार्ट भी हमने जोड़ के प्रेस stitch कर ली है। तो इसके अंदर runner डाल देंगे और यहाँ से देखिए इसे फोल्ड करके यहाँ तक stitch करें और ये छोटा सा पाउच हमारा बन जाएगा रेडी, सिंपल आसान। तो ऐसे मैंने थ्री पार्ट बनाए हैं, थ्री पाउच बनाए हैं और आप ऐसे जितने भी चाहे बना सकते हैं। और अब इसमें आप अपनी ज्वेलरी रख सकते हैं या फिर कुछ भी सामान अपना इसके अंदर रख सकते हैं। आपको बहुत ही ये यूज़फुल होता है और आपको ये बनाना बहुत ही आसान है। आप छोटे-मोटे टुकड़े से, ओल्ड कपड़े से भी बना सकते हो और सीख सकते हो।
और ये जो पाउच है वो मार्केट में बहुत महंगा मिलता है, आप इसे बना के बेच भी सकते हो। तो हम मिलते हैं आपको ऐसे नए आइडिया के साथ नेक्स्ट वीडियो में। और आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताना। तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत।